स्वीगी में पिछले तीन साल से काम कर रहा हूं और हमारे बीच में हमारा एक देविलाल भाई था जो हमारे साथ काम करता था स्वीगी में फूट डिलेवरी करता था हमको कमपनी पहले 30 रुपे प्याओ देती थी आप जाके वह 20 रुपे 15 रुपे देती है कल विचारा वह एक आडर डिलेवर करने गया तो 10-20 रुपे कुछ उसको मिले होंगे उस आडर के और उसका एक्सिडेंट हो गया वहां पे और कंपनी उसके कोई मदद नहीं कर रही है यही कारण है इसलिए हम लोगों ने सबने हर्ताल करी है और चार लड़किया थी आने में कारवाई यह हुई है हम लोग गए थे वहाँ पर हम सारे लोग गए थे कम से कम हम देर से 200 राइडर गए थे वहाँ पर हमने टी इसे बात किये उन्होंने बता अब यह फार वगरा सारी चीजे दर्ज हो चुकी है आप जाहिए जो भी धारा है हम लगाएंगे उन पर करेंगे पर प्लस पॉइंट यह है तो उन्होंने जब एक बंदे का एक्सिटेंट वह और इस्पोर्ट पर मर गया फिर उसे राथ को छोड़ दिया गया है वह लड़कियों को राथ को छोड़ दिया गया है तो उसका कारण क्या है अगर हम लोग कभी कोई सिगनल तोड़त है अगर उनको मतलब बेल पर छोड़ दिया अगर कभी हम को ऐसी हरकत करते हमारे तो कोई मार मुरा जाता कोई एक्सिडेंट होता है ता हम लोगों को एक दिन क्या सालों साल थे वह बाहर निया आने देते हैं ताने वालों ने छोड़ दिया उन्होंने सराप पी रखी थी चारो लड़किया नशे में थी विजनागर से पार्टी बना के आ रहे हैं तो लोग आ रहे थे तड़किया सराप्टी हुई थी और उन्होंने मतलब हमारे तेज गटी में उनकी कार थी और हमारे स्वीगी का एक डिलोरी बोई है जिसके साथ गटना गटी है तो यही हमारा है कि उसको नियाई मिले क्योंकि हम सब उसी के लिए यहां पर इखटे हुए है एकित हुए है और लड़कियों पर सकत से सकत कारवाई की जाए बड़ी से बड़ी कारवाई की जाए क्यूंकि आज हम लोग सब गर परिवार वाले बंदे हैं यहां पर किसी का कोई बच्चा उबेर और एसी जो भी कमपनिया है फूट डिलेवरी इनके राइडरों के उफर क्या बीत रहा है हम लोग धंड बारीज गर्मी हर समय में कंटिनूंग तीन सो पेशेट दिन हम लोग काम करते हैं रात्री करीब गया साड़े क्यारा वजे के करीब एक हंडर्ड डाल से सुचना में थी कि एक एक्सिडेंट हुआ है मोके पर एक वेक्ति हैं जिनकी देथ हुई है वो मोटसरेकल से थे उनके साथ ही ने फ़ाया लिखवाई है अभी उनका पीम वगरह करवा दिया गया है सामने से कार में चार यूंतियां थी जो यूति जो है कार चला रही थी उनको जो है जो प्रोसेस से गिरफ्तार किया जाता है हमको जमात मुचल के पर वियाट किया गया विवेचना जा रही है उसमें हमनोंने मेडिकल करवाया है और चुकि क्वाल्टिटी वाली बात कुछ आ नहीं रही है यह जरूर है कि इस मेल जो है वो बताई जा रही थी उसके आधार पर धारा बढ़ाई गली कि इसमें चुकि बच्ची का लाइसेंस नहीं था तो पिता को नोटिस देखके वो कारवाई की जाएगी जो की मोटर विकल के अंतरगत और आई पीसी के अंतरगत आती है